ओम नमो भगवते वाशु दिवाएं दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मनोकामना फूरी होने के संकेत इस्वर्ख कैसे देते हैं आप इस बात को किस तरीके से समझ सकते हैं प्रेकृती हमारे लिए हर दिन नए-नए तरह के और अलग-अलग तरह के संकेत देती हैं हमारे सामने कुछ न कुछ ऐसी चीजों को लेकर आती हैं जिसके द्वारा भविश्य को हम समझ सके या आने वाली घटना-दुरघटना के बारे में हम अंदाजा लगा सके लेकिन दौ नहीं दिया तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको पताएंगे कुछ खास ऐसी चीजे जिनको यह आप समझ लेते हैं तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको इस कारे में या फिर आप जिस भी कारे में हाथ डाल रहा हैं उस कारे में आपको कितनी सफलता की भी या नहीं आज के इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूं आप सभी स्वस्त होंगे सुरक्षित होंगे और आप सभी क्योंत्तम भविश्य की काम ना करते हुए आज का यह वीडियो स्टार्ट करती हूं दोस्तों ये आप किसी भी जरूरी काम से बाहर निकल रहे हों और उस समय आपको स्रेंगार कीवी कोई भी सुहागन इस्तरी दिख जाती हैं तो समझ लें आपको काम में अपनी जो भी कारे से आप बाहर निकल रहे हैं उसमें सत परतीसित आपको सफलता हाथ लगने वाली है ये आपको रास्ते में साप की जोड़ी दे जाएं तो इसी बहुत जादा सुब माना जाता है ये बहुत ही सैयोग की बात होती है क्योंकि काम तोर पेन नहीं देखा जाता है और ये आपने देखा है तो भगवान आपको कोई न कोई इसके बारे में सुब संकेते देती है और इसके बारे में ये भी कहा जाता है ये आपको साप की जोड़ी दिखाई दे जाएं तो मनोकामना पूर्ण तो होती है साथ ही बहुत ज को किसी भी मनश्य तक पहुंचाने के लिए किसी और तरीके के जड़िये की तलास करते हैं वो साक्षात सामने नहीं आते हैं नींद का ब्रह्मोर्थ में खुलना ही इस बात का संकेत होता है कि भगवान आपको कुछ संकेत दे रहें क्यूंकि दोस्तों ब्रह्मोर्थ का जो समय होता है वो दैवे के गुनों का होता है उस समय जो दैवे गुन होती है वो बिलकुल पावर में होती है इसलिए यदि आपक बहुत अच्छा सँकेत माना जाता है। ये आप किसी भी जरूड़ी काम से बाहर जा रहे हैं और बंदर का जुन्डे दिखाई दे जाएंना बंदरों को जूणड होता है। भगवान इस्षण नुभाद ने इसी खार ने के लिए बहुत दिखाई हता है। ना स्वहân बाहर जा रहे हो उस समय यदि आपको किसी भी वैक्ति के हातों में फूलों का गुच्छा दिखाई दे जाता है या फिर फूल दिखाई दे जाता है फूलों का हार दिखाई दे जाता है तो इसका मतलब भी बहुत सुब संकेत माना जाता है इसके साथ ही यदि आप बाहर नि जो भी इच्छा है, जिस भी काड़ी के लिए आप जा रहे हैं, उसमें आपको 100% सफलता हाथ लगने वाली है, सुबह आप जब किसी भी जरूरी काम से बाहर जाते हों, यदि उस समय आपको मचली भी दिखाई दे जाता है, तो इसका भी मतलब सुब होता है, मचली का दिखा दाई होंगे ऐसी और भी जानकरियों के लिए हमारे चैनल पे बने रहें, अगले वीडियो में एक नई जानकरी के साथ फिर से मिलूंगी तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों